नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विकास और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Computer Se Mail Kaise Bheje, यानी Computer Se Email Kaise Send Kare. आइए सीखते हैं। इसके लिए आपको अपने Computer में कोई भी वेब ब्राउज़र ओपन कर लेना है, यानी गूगल ओपन कर लेना है। इसके लिए आप फायरफॉक्स इस्तेमाल कर सकते हो, गूगल क्रोम इस्तेमाल कर सकते हो, या आपको आपके Computer में मिलेगा E D G E Microsoft Edge browser मिल जाएगा, आप इसको भी इस्तेमाल कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए मैं गूगल क्रोम ले रहा हूँ क्योंकि मोस्टली Computer में ये होता है। आपको यहाँ पे सर्च करना है ऊपर गूगल, सिंपल गूगल सर्च करिए और आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ साइन इन करने के लिए कहेगा, वरना आप यहाँ पे सर्च करिए जीमेल, जीमेल सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे जीमेल पे आना है और आपको साइन इन करने के लिए बोलेगा क्योंकि आपके Computer में कोई जीमेल नहीं होगा। यहाँ पे साइन इन दिखाएगा कॉर्नर पे, कर लीजिए, मैंने पहले से कर रखा है। अब आपको अपना जीमेल आईडी ओपन करने के बाद ऊपर कंपोज ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपको मिलेगा यहाँ पे न्यू मैसेज, नीचे मिलेगा आपको टू, आपको उसका ईमेल आईडी एंटर कर देना है जिसको आप मैसेज सेंड करना चाहते हो, यानी मैसेज भेजना चाहते हो। मैं अपना मेल आईडी एंटर कर देता हूँ, दूसरा वाला मैंने कर दिया है। यहाँ पे आ चुका है, मेरा फ़ोटो आ चुका है। यहाँ पे आपको मिलेगा सब्जेक्ट कि आप किस वजह से मेल भेज रहे हैं। मैं यहाँ पे करता हूँ पीडीएफ फाइल, क्योंकि मुझे पीडीएफ फाइल इसमें सेंड करनी है। अब यहाँ पे आप कोई मैसेज भेज दीजिए, लिख दीजिए, सेंड कर दीजिए। अब यहाँ पे आप कोई मैसेज लिख दीजिए, टाइप कर दीजिए। मैं लिखता हूँ this is project PDF file, कर दिया हमने, एंटर करते हैं। अब एक पीडीएफ फाइल अटैच करेंगे, ऐसा फ़ोटो भी कर सकते हैं। पिन के निशान पे क्लिक करें, थोड़ा सा वेट करें। यहाँ पे आपका जो गैलरी ओपन हो जाएगी। आपको अपना जो पीडीएफ है ले लेना है, कहाँ पर है, मेरा है डाउनलोड फोल्डर के अंदर। तो मैं चेक करता हूँ, ये रहा मेरा पीडीएफ, इसे क्लिक करता हूँ, ओपन पे क्लिक करता हूँ। पीडीएफ अटैच हो चुका है, यहाँ पे आ चुका है। सेंड ऑप्शन पे क्लिक करिए और आपका मेल सेंड हो जाएगा। सेंड वाले ऑप्शन में जाके आप चेक कर सकते हैं कि सेंड हुआ कि नहीं। तो आप देख सकते हैं ये सेंड हो चुका है। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई सवाल है कमेंट करना मत भूलिएगा।